आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके फ़ोन में मैसेंजर Kam Nahi Kar Raha Hai या फिर Messenger App Nahi Chal Raha Hai तो इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक करें। तो इसे ठीक करने के लिए आप अपने फ़ोन की सेटिंग्स को ओपन करिए। फ़ोन की सेटिंग्स ओपन करने के बाद नीचे आइए और नीचे आकर यहाँ पर आएगा ऐप्स, ऐप्स पे क्लिक करिए। ऐप्स पे क्लिक करके ऊपर आएगा मैनेज ऐप्स, तो मैनेज ऐप्स पे क्लिक करिए। मैनेज ऐप्स पे क्लिक करने के बाद अब आपके फ़ोन के सारे ऐप आ चुके हैं और ये मैनेज ऐप्स का ऑप्शन आपके फ़ोन में ऐप मैनेजर या फिर ऐप मैनेजमेंट के नाम से हो सकता है, तो इस पर क्लिक करिए। और क्लिक करने के बाद आपके फ़ोन के सारे ऐप आ चुके हैं। उसके बाद नीचे आइए तो यहाँ पर कुछ इस तरीके से आएगा मैसेंजर, तो आप मैसेंजर पे क्लिक करिए। उसके बाद नीचे फोर्स स्टॉप पर क्लिक करिए, उसके बाद ओके पे क्लिक करिए और अब ऊपर आएगा स्टोरेज या फिर स्टोरेज यूसेज, इस पे क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद नीचे क्लियर डेटा पे क्लिक करिए, उसके बाद क्लियर कैशे पे क्लिक करिए, ओके करिए। अब क्लियर ऑल डेटा पे क्लिक करिए और ओके करिए। तो इसका डेटा क्लियर करने से आपका मैसेंजर में से अकाउंट लॉग आउट हो जाएगा। अब उसके बाद बैक आइए, बैक आने के बाद नीचे आइए और नीचे आकर आएगा रिस्ट्रिक्ट डेटा यूसेज, इस पे क्लिक करिए। उसके बाद चेक करिए अगर आपका वाईफाई मोबाइल डेटा यहाँ से चालू नहीं है तो इन दोनों ऑप्शन को चालू करिए और उसके बाद ओके पे क्लिक करिए। इतनी सेटिंग्स करने के बाद यहाँ से बाहर आइए। अब अपने फ़ोन में प्ले स्टोर को ओपन करिए। ओपन करने के बाद ऊपर सर्च बार पे क्लिक करिए और सर्च करिए मैसेंजर और उसके बाद चेक करिए अगर यहाँ पे कोई अपडेट आया है तो इसे अपडेट करिए। अगर अपडेट नहीं आया है तो अब अपने फ़ोन में फ़्लाइट मोड ऑन करिए। इसे ऑन करने के बाद बंद करिए। उसके बाद इंटरनेट को चालू करिए अपने फ़ोन में। अब उसके बाद अपने फ़ोन को रीस्टार्ट करिए, यानी कि फ़ोन को बंद करके चालू करिए।
फ़ोन रीस्टार्ट करने के बाद मैसेंजर ऐप ओपन करिए। ओपन करने के बाद अपना अकाउंट फिर से लॉगिन करिए। लॉगिन करने के बाद अब मैसेंजर आपके फ़ोन में काम करने लग जाएगा। तो इस तरीके से इस प्रॉब्लम को ठीक करें। अगर ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें।